नमस्कार दोस्तों, एश्टोगुरु चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आप सभी को नए वर्ष की बहुत-बहुत शुब कामना है। ये नए वर्ष आपके लिए बढ़िया हो, सुखद हो और सम्रिदशाली हो। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं एक से चार जनवरी तक के लिए धैनिक राशिफल। आए शुरू करते हैं और देखते हैं आपका आने वाला दिन कैसा रहेगा। पांचवी राशी लेते हैं लियो यानि सिंग राशी। सिंग राशी एक जनवरी को आपको काफी सतरकता बरतने की जरूरत है। इस दिन आप किसी भी व्यक्ति पर आँख बंद करके विश्वास ना करें तो अच्छा रहेगा। चुंकि साल का ये पहला दिन है इसलिए थोड़ा सम्हाल कर चलना आपके लिए लाजमी रहेगा। एक जनवरी ऐसा दिन है जब आप किसी समस्य के शिकार भी हो सकते हैं या लोगों की योजनाव में फस सकते हैं। इसलिए किसी के भी साथ डील करते समय किसी के भी साथ बात्चीत करते समय अपने आप में conscious रहें अपने आप में जागरूब बने रहें। अगला व्रेक्ति आपसे क्या कहता है तो ये समझने की कोशिश करें कि इसके पीछे क्या तत्य हो सकते हैं। इस दिन जितना ज़्यादा सतर्क रहेंगे उतना समस्याओं से बचे रहेंगे दो जनवरी ऐसा दिन है जब आप काफी प्रसंद रहेंगे परिवार, मित्रों, संबंधियों सभी का सहयोग और प्रेम आपको मिलता रहेगा इस दिन व्योसाई के छेतर में, कारे के छेतर में भी आपके सम्मान में वृत्धी होगी आप अपने लोगों से और अपने सीनियर से भी प्रशंद पा सकते हैं इस दिन कोई ऐसा व्यक्ति आपको धुखा देने का प्रयास कर सकता है कोई एक व्यक्ति जो आपके बहुत निकट हो इसलिए भावावेश में आकर कि किसी को प्रॉमिस ना करें और भावनाओं के आवेश में आकर किसी कारे को दोजनवरी को ना करें तो अच्छा रहेगा Otherwise, सारे कारे के लिए दोजनवरी बढ़ना दिन है किसी कारे को शुरू करना चाहते हैं तो उसके लिए भी दिन बहुत अच्छा रहेगा तीन जनवरी को आप अपने आप में एक दोईधा का शिकार्थ हो सकते हैं जब आपको पता हो कि क्या सही है लेकिन उस ओर जाने से डर रही है अगर आप सत्य की ओर बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं आपको फाइदा नहीं भी हो रहा तो भी आपको एक संतुष्टी रहेगी अपने आपको इस बात में इन्वाल्व करने का प्रयाज करें कि आप स्वार्थ ही नहीं है तीन जनवरी को स्वार्थ रहित होना आपके लिए फाइदे मन रहेगा लेकिन साथ ही साथ तीन जनवरी को एक बात का ध्यान लखिएगा अगर कहीं पर आपके विचारों को मांगा जाता है या किसी मामले पे आपका निर्ड़े मांगा जाता है तो सत्य का साथ दीजीएगा किसी भी प्रकार के पक्षपात में ना जाईएगा तभी आपका फाइदा होगा शुरुआत में आपको फाइदा दिखे या ना दिखे लेकिन आप करेए किसी कारे में involve हैं किसी कारे को शुरू करना चाहते हैं तो तीन जनवरी बढ़िया है लेकिन अगर दूसरे का नुकसान हो रहा है तो तीन जनवरी नुकसान दे सावित हो सकता है चार जनवरी आप एक छाक बढ़िया दिन दहेगा दुपक्षे मामलों में सफलता के संजोग है प्रेमी प्रेमी काओं और पती पती के लिए ये दिन बहुत अच्छा बहुत सुटेबल है आप एक दूसरे के साथ जितना ज्यादा समय बिताएंगे उतना एक दूसरे को ज्यादा समझ पाएंगे एक दूसरे का सम्मान कर पाएंगे और एक दूसरे के प्रती उतना ज्याद फ्लाइब बढ़ेगा। इस दिन दुपक्छे मामलों में व्यापारी क्शेत्रों में जो दुपक्छे मामले उनसमकिमर्य में सफलता मिलने के संकेत हैं। विवाह की उम्र आपके अगर गई है तो आपके विवाह पर परिचरचाय चल सकती है या विवाह जबकि विवाही जीवन की बात करें तो एक तारीक को आप अपने जीवन साथ ही से किसी बात पर तुनक सकते हैं सरफ इतना ही होगा बाकी तीन दिन बढ़िये नहीं गँएन दोस्तों ये था देनिक राशिफल, एक से चार जन्वरी के लिए आपको ये कारेकरम कैसा लगा, अपने अनुव, अपने सुझाओ, कमेंट सेक्षन में जरूर लिखें, इस वीडियो को लाइक करिए, शेर करिए, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, धन्यवा नमस्कार